जो इस देश के प्रधानमंत्री को सुरक्षा देने में असमर्थ रहा वो क्या करेगा? और सही में अगर प्रधानमंत्री ही इस देश में असुरक्षित है तो कैसे पंजाब का एक आम इंसान सुरक्षित होगा? Charanjeet Singh Channi जो मुख्यमंत्री हैं, उनके सारे विधायकों को इंक्लूडिंग हिम इस्तीफा दे देना चाहिए, जिससे खुद की सत्ता नहीं संभल रही, जो देश के सर्वोच्च नेता को सिक्योरिटी की गारंटी नहीं दे सकता वो क्या कर सकता है? अगर सोचिए प्रदर्शनकारी हिंसक हो जाते 26 जनवरी को, जैसे जिन्होंने तिरंगे का अपमान कर दिया, वो तो देश के सर्वोच्च नेता का भी अपमान कर देते, क्या फर्क पड़ता है उन्हें? क्योंकि जो प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के काफिले पर हमला करने की ताकत रखते हो वो देशद्रोही ही हैं। जो देश के सर्वोच्च नेता के खिलाफ ऐसी हिंसक क्रीड़ाएं करें वो देशद्रोही ही होंगे। Congress इस देश में सुख शांति नहीं चाहती, सारे धर्म एक साथ रहें। Congress हमेशा दंगे फसाद और हमेशा इस देश की अखंडता और इस देश की नेशनल सिक्योरिटी पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। उन्नीस सौ चौरासी में भी ऐसी ही घटनाएं हुई जिसके बाद सिख समाज के साथ इतनी दरिंदगी देखी गई।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी, आप देख रहे हैं O News हिंदी। प्रधानमंत्री narendra modi को लेकर पंजाब से एक बड़ी खबर आ रही है। प्रधानमंत्री narendra modi का जो काफिला है वो लौटना पड़ा है, उन्हें वापस लौटना पड़ रहा है। एक रैली में जा रहे थे, लेकिन प्रधानमंत्री की रैली जो है वो बीच से ही, रैली में पहुंचने से पहले ही प्रधानमंत्री narendra modi को बीच में लौटना पड़ा। वजह बताई जा रही है कि कुछ प्रदर्शनकारी जो हैं वो उनकी गाड़ी तक पहुंच गए थे और उन्होंने पुल के ऊपर किस तरीके से बस खड़ी की हुई थी, गाड़ियां लगाई हुई थी और उनके रास्ते को रोका गया। BJP की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि एक पूरी तरह से साजिश थी और Congress का इसमें हाथ था। इस तरीके के आरोप लगातार लग रहे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए नयन। नयन की उम्र भले ही कम हो लेकिन राजनीतिक तजुर्बा काफ-, काफी अधिक है। तो नयन से जानेंगे कि इस पूरे मामले के पीछे वाकई में क्या कोई साजिश थी या फिर सिर्फ एक ये हादसा था। आइए नयन से बात करने की कोशिश करते हैं। नयन, सबसे पहले तो हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
नयन, अ, प्रधानमंत्री narendra modi का एक स्टेटमेंट जो है वो सामने आया है और जो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, सभी लोग जो है उसको लगातार जो है उसकी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। प्रधानमंत्री narendra modi ने जो पंजाब के जो एयरपोर्ट पे ऑफिशियल्स हैं उनसे कहा, अपने सीएम को जाकर के thanks कहना कि मैं भटिंडा एयरपोर्ट तक जिंदा लौट पाया। प्रधानमंत्री को अपने ही देश में इस तरीके का स्टेटमेंट देने की जरूरत पड़ रही है, क्या कहेंगे?
देखिए, पहली बात तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर हो जाता है कि Congress इस देश की नेशनल सिक्योरिटी पर कितना बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। सबसे पहले तो देश के सर्वोच्च नेता को भटिंडा एयरपोर्ट पर जाकर पंजाब के अधिकारियों को, पुलिस अधिकारियों को, कमिश्नरों को और डीजीपी को ये कहना पड़ता है कि अपने मुख्यमंत्री Charanjeet Singh Channi को धन्यवाद कहना कि मैं यहाँ तक जिंदा पहुँचाया। ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा शर्मनाक है और पंजाब के पूरे सिस्टम पर ये सवाल उठाता है कि कैसे अपने ही देश में देश के सर्वोच्च नेता के साथ ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं।
उन्नीस सौ चौरासी में भी ऐसी ही घटनाएं हुई जिसके बाद सिख समाज के साथ इतनी दरिंदगी देखी गई। कभी भी Congress इस देश में सुख शांति नहीं चाहती, सारे धर्म एक साथ रहें। Congress हमेशा दंगे फसाद और हमेशा इस देश की अखंडता और इस देश की नेशनल सिक्योरिटी पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। और इस बार भी Congress ने कुछ ऐसा ही किया है। सबसे पहले तो Congress के बड़े-बड़े नेताओं को पानी भर चुल्लू में डूब मर जाना चाहिए, जो इतने बड़े-बड़े हादसे इस देश के साथ होने दे रहे हैं। साफ सीधी बात है, जब प्रधानमंत्री narendra modi जी, हमने एक महीने पहले देखा किस तरीके से CDS chief defence staff Shri Bipin Rawat ji किस तरीके से हादसे में शहीद हो गए, वो भी देश के सीडीएस थे। लेकिन क्या narendra modi जी के साथ भी Congress ऐसा ही देखना चाहती थी? क्योंकि Congress ने सड़क पर उन्हें सुरक्षा मुहैया कराने की भी कोशिश नहीं की और ऊपर से भटिंडा एयरपोर्ट पर उनके मुख्यमंत्री ये कहते कि हमारे पास कोई नॉलेज नहीं थी, हमारे पास कोई, अ, वो नहीं था कि प्रधानमंत्री जी ऐसे आ रहे हैं। अरे मैं मानता हूँ कि मुख्यमंत्री को इतना नहीं पता होगा कि बारिश आ रही है तो मुख्यमंत्री बारिश तो कंट्रोल कर नहीं सकता, लेकिन आप ये चाहते थे क्या कि एयरपोर्ट चले जाए और खराब मौसम में प्रधानमंत्री जी के साथ भी कुछ ऐसी घटना हो? मुझे तो यही लगता है कम से कम इस बारे में Congress के शीर्ष नेताओं को गौरतलब करके बैठना चाहिए और सोचना चाहिए कि क्यों हमेशा Congress देश के लिए कलंक है।
सीएम चन्नी ने इस पूरे मामले को जैसे ही जो सामने आया, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री narendra modi जिस तरीके के खतरे की बात कर रहे हैं या चीज़ें कर रहे हैं वो पूरी तरह से एकदम झूठ है और ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई खतरा नहीं था, कुछ नहीं, लोकतंत्र है, लोकतंत्र तरीके से लोग जो है अपना प्रदर्शन या जो चीज़ें हैं वो जता रहे थे। तो इस तरीके की स्टेटमेंट देने से क्या लग, क्या संदेश जाता है देश में?
मैं तो यही संदेश जाता है कि Congress के Charanjeet Singh Channi जो मुख्यमंत्री हैं उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए और उनके 77 विधायकों को भी, क्योंकि 117 में से जब 77 सीट्स है, मतलब 77, तो उनके सारे विधायकों को इंक्लूडिंग हिम इस्तीफा दे देना चाहिए, जिससे खुद की सत्ता नहीं संभल रही, जो देश के सर्वोच्च नेता को सिक्योरिटी की गारंटी नहीं दे सकता वो क्या कर सकता है। और बात रही आपके प्रश्न चिन्ह की, देखिए प्रधानमंत्री narendra modi जी के साथ दुर्घटना हुई, आंदोलनकारी या प्रदर्शनकारी जो कथाकथित किसान थे वहां पे, वो इतना आगे बढ़ गए और इतनी हद पार करने लगे। प्रधानमंत्री जी 20 मिनट तक क्या कहते हैं वेट करते रहे, देश के सर्वोच्च नेता। और उन अगर सोचिए प्रदर्शनकारी हिंसक हो जाते 26 जनवरी को जैसे, जिन्होंने तिरंगे का अपमान कर दिया, वो तो देश के सर्वोच्च नेता का भी अपमान कर देते, क्या फर्क पड़ता है उन्हें। ऐसा ही होता, प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के साथ कोई दुर्घटना हो जाती, कौन जिम्मेवार होता? अगर मेरे साथ मेरे काफिले पर हमला होता है तो मैं उस, उस, अ, क्या कहते हैं जब वहां की स्टेट पुलिस है उसे तो जिम्मेदार ठहराऊंगा कि सर आप क्या कर रहे थे, because police is a state subject. Punjab में किसकी सरकार है? प्रचंड बहुमत की Congress की सरकार है, तो Congress को ही तो सुरक्षा मुहैया करानी चाहिए थी। क्या भारतीय जनता पार्टी या अकाली दल या कोई और दल तो सुरक्षा मुहैया कराएगा नहीं?
किसकी जिम्मेवारी है? Congress की ही जिम्मेवारी है। अगर Charanjeet Singh Channi ये नहीं कर सकते और प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी को ऐसे शब्दों का प्रयोग करना पड़ रहा है, तो ये सोचने वाली बात है, जब देश का नेता देश में ही सुरक्षित नहीं है तो वो बाहर क्या सुरक्षित होगा।
जैसे ये मामला सामने आया तो जब Smriti Irani जो केंद्रीय मंत्री हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि जो प्रधानमंत्री narendra modi का जो काफिला है गुजरना है, जिस तरीके का प्रोटोकॉल होता है, चीज़ें होता है, वो आम लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं होती है। जो राज्य के जो ऑफिशियल्स हैं सिर्फ उनको इस तरह की जानकारी दी जाती है। तो ऐसे में एक सवाल बड़ा उठता है कि उन लोगों तक की जानकारी जो है वो कैसे पहुँची होगी। तो क्या जो भाजपा जो आरोप लगा रही है उससे आप सहमत हैं कि इस तरह की कोई मिली भगत हो सकती है इसमें?
देखिए, मैं आपकी बात से बहुत इत्तेफाक रखता हूँ, क्योंकि जो केंद्रीय मंत्री Smriti Irani जी ने कहा वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर राष्ट्रपति जी का काफिला भी यहाँ से गुजर रहा है तो वहाँ के एडीजीपी, डीजीपी, एसएचओ और जो वहाँ का पुलिस इंचार्ज एसएचओ मैंने नाम ले दिया, कमिश्नर, और जो क्या कहते हैं उनका वो होता है जो चीफ मिनिस्टर होता है या बड़े-बड़े कानून वगैरह मंत्री होते हैं, अधिकारी वगैरह जो होते हैं, उनके मैनेजर्स और जितने भी मैनेजमेंट होते हैं, सिर्फ उन्हीं को जिम्मेवारी होती है, किसी आम आदमी को नहीं पता होता। हाँ, अगर किसी खास जगह पे, जैसे मान लीजिए दिल्ली के रामलीला मैदान में रैली है, तो आम जनता को बड़े-बड़े पोस्टर्स की मदद से या न्यूज़ में आता है तो पता लग जाता है, लेकिन ये पता नहीं लगता कि किस रास्ते से वो आ रहे हैं और किस डिस्टेंस से वो आ रहे हैं। तो इससे सीधे-सीधे पंजाब की सरकार, Congress की सरकार उन दंगाइयों के साथ, मैं तो यहाँ पे दंगाई का ही वर्ड कहूँगा, क्योंकि जो प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के काफिले पर हमला करने की ताकत रखते हो वो देशद्रोही ही हैं। जो देश के सर्वोच्च नेता के खिलाफ ऐसी हिंसक क्रीड़ाएं करें वो देशद्रोही ही होंगे। और Congress की सरकार उनके साथ मिली हुई है। अगर Congress की सरकार उन्नीस सौ चौरासी में जितने पाँच हजार सिखों का कत्लेआम करने वाली ये सरकार, खासकर तब जब आगे आके भी ये ऐसा ही करना चाहती है। सोचिए, पंजाब में बेअदबी की घटनाएं सामने आ रही हैं, आज प्रधानमंत्री narendra modi जी के साथ बेअदबी की घटना सामने आई, तो ये यही दर्शा रहा है कि Congress ये षड्यंत्रकारी साजिशें कर रही है ताकि वो दोबारा चुनाव में मीठी खीर बनकर सामने आ सके। लेकिन नमक काला ही सही, वो काली ही साबित होगी और उसे बीस सीटों के अंदर ही सिमटना पड़ेगा। ये मेरे से लिखवा लीजिए आप। और भारतीय जनता पार्टी इस बार वहां पे आएगी, क्योंकि पूरे पंजाब की जनता ने देखा है, वहां के सिखों ने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी उनके साथ कैसे खड़ी हुई है और कैसे उनके विकास के कार्यों के लिए। आज पंजाब में narendra modi जी विकास के लिए ही शायद पंजाब जा रहे थे, लेकिन परियोजनाओं का शिलान्यास करने लगभग अठारह से चौदह हजार करोड़ के पैकेजेस थे।
कई परियोजनाएं थी जिन
डेवलपमेंट कितनी होती पंजाब की, लेकिन Congress दंगाइयों के साथ मिलकर प्रधानमंत्री पर हमला करने के लिए आमादा हो गई। जो पार्टी राम भगवान पर सवाल उठाती है, जो पार्टी सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगती है, आप उससे क्या ही आशा करेंगे। Rahul Gandhi, मैंने कल ही ट्वीट देखा है उनका, आज ही ट्वीट देखा है कल का, इसमें तिरंगा लहराई रही है इंडियन आर्मी गलवान में, और वो कह रहे हैं कि वाह क्या कमाल कर दिखाया इंडियन आर्मी ने। इससे पहले इसी इंडियन आर्मी से ये प्रूफ मांगते थे और इससे पहले इसी इंडियन आर्मी से ही कहते थे कि हमें सबूत दो, हम पे तो तुम्हें विश्वास ही नहीं है। तो ये दो तरफा इंसान है जो देशद्रोही ताकतों के साथ अपनी सत्ता के लिए भी खड़े हो सकते हैं।
एक हमने नाम सुना होगा, Congress के एक नेता हैं, उनका नाम है randeep surjewala जी।
हाँ, जो Congress के मुख्य प्रवक्ता हैं।
जी, तो सुरजेवाला का जैसे ही प्रधानमंत्री narendra modi के साथ इस हादसे की जो खबर आई तो उनका सबसे पहले एक वीडियो सामने आया और वो वीडियो में कह रहे हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ एक दिखावा है, ऐसा कुछ वाकई में हुआ नहीं है, बल्कि ये सारा का सारा BJP का रचा हुआ गेम है। और BJP ने इसलिए रचा क्योंकि जो उनकी रैली थी जहां प्रधानमंत्री जा रहे थे वहां पर कुर्सियां खाली थी, जब वो लोग इकट्ठा नहीं कर पाए, जब चीज़ें नहीं कर पाए, तो भाजपा ने सारा खेल रच दिया।
लोग इकट्ठा नहीं कर पाए, हा, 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 हा। ये हंसी वाली हंसी वाली बात है। भारतीय जनता पार्टी यूपी की रैलियां देख रहे हैं आप, बिहार की रैलियां देखी आपने? प्रधानमंत्री जी मोदी एक बार अगर यहाँ पे खड़े हो जाए ना तो करोड़ों लोग उनके आगे सर झुकाकर खड़े हो जाएंगे। वो ऐसे नेता हैं, भीड़ खड़ी करने की तो बात ही नहीं है। अगर आप अपने डिसमैनेजमेंट से भागने के लिए भारतीय जनता पार्टी या किसी भी पार्टी पर कैसे भी आरोप लगाएंगे तो जनता बेवकूफ नहीं है जो मान लेगी। मान लीजिए कि आपसे डिसमैनेजमेंट हुआ है, आपका मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री narendra modi जी को सुरक्षा देने में असमर्थ हुआ है, आपका सिस्टम, आपकी पुलिस और आपके करप्ट अफसर प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी को सुरक्षा नहीं दे सके हैं। मान लीजिए, भीड़ की तो बात दूर की है, अगर प्रधानमंत्री narendra modi जी ने एक बार जनता को बोल दिया ना कि यहाँ पे आना है तो वो जनता करोड़ों की भीड़ से वहां पे आके narendra modi जी को देखेगी। अगर narendra modi जी जब नोटबंदी पर आए थे, सवाल इन्होंने ही उठाया था, जनता ने कैसे यूपी में, दिल्ली की एमसीडी में, मणिपुर में और ना जाने कितने ही राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ला दी, वो जनता ही थी। जनता 2019 के बाद BJP का साथ थामा, जनता ने कितने ही बार BJP का साथ थामा। Congress के मुख्य प्रवक्ता या फिर छोटे मोटे प्रवक्ता कुछ भी बोलते रहे, जनता गूंगी बहरी या अंधी नहीं है जिन्हें दिखाई नहीं देता। जनता सब जानती है और इनके कर्मों का फल हमेशा जनता ने दिया है और इस बार भी देगी और Congress को खदेड़ देगी।
एक अंत में चाहूँगा कि एक सवाल जैसे उठता है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, गृह मंत्रालय का, भारत सरकार का, वो लगातार कह रहे हैं कि हम जो है संपर्क साधने की कोशिश कर रहे थे, जब जब 20 मिनट तक काफिला जो है पुल के ऊपर वहाँ रुका रहा तो संपर्क साधने की कोशिश कर रहे थे, तो चन्नी जी ना ही फ़ोन उठा रहे थे, ना ही कोई पंजाब की पुलिस जो है वो उनको सपोर्ट दे रही थी। तो क्या इस तरीके की जब चीज़ें होती हैं तो एक बड़ा जो है विवाद और लोगों के मन में, जो वहाँ पंजाब के लोग हों चाहे इस देश के लोग हों, उनके मन में नहीं आता है कि भारत का प्रधानमंत्री अगर सुरक्षित नहीं है तो हम कैसे सुरक्षित होंगे।
बहुत सही बात कही आपने।
और गृह मंत्रालय जो Amit Shah जी के अंडर है, उन्होंने भी काफ़ी सही बात कही। गृह मंत्रालय ने सही में पंजाब के मुख्यमंत्री से रिपोर्ट मांगकर बिल्कुल सही काम किया है और इस पर तो तत्काल कार्रवाई करके जो आंदोलनकारी बीच में आए उन्हें भी गिरफ्तार करना चाहिए और साथ ही साथ पंजाब के कमिश्नर को भी सस्पेंड कर देना चाहिए। Charanjeet Singh Channi को तो इस्तीफा देकर डूब के एक बार सोच के गोते लगाने चाहिए गंगा में। माफ़ कीजिए मैंने इस जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया। गंगा मैया भी उनके पापों का व्याख्यान नहीं करेगी, गंगा मैया भी कहेगी अरे पापी तू तो अपने प्रधानमंत्री को नहीं बचा पाया, तू मेरे पास क्या आ रहा है। गंगा मैया भी यही व्याख्यान करेगी। जो इंसान इस देश की संस्कृति का, जो इस देश की प्रधानमंत्री का, जो इस देश के राष्ट्रपति का सम्मान नहीं कर सकते, वो किसी के भी लायक नहीं है। और सही कहा है गृह मंत्रालय ने कि ऐसे लोगों के साथ तो ऐसा ही कार्य करना चाहिए। अगर Charanjeet Singh Channi फोन नहीं उठा रहे थे और वहां के जितने भी शीर्ष अफसर थे वो भी कोई संभव पर गृह मंत्रालय से नहीं साध रहे थे, तो ये दर्शाता है कि सच में दोगला रवैया अपनाया गया पंजाब के उन अफसरों और उस मुख्यमंत्री द्वारा। उसी कहूंगा जो इस देश के प्रधानमंत्री को सुरक्षा देने में असमर्थ रहा, वो क्या करेगा। और सही में अगर प्रधानमंत्री ही इस देश में असुरक्षित है तो कैसे पंजाब का एक आम इंसान सुरक्षित होगा? जो देश के सर्वोच्च नेता उस राज्य में असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, पुलिस प्रशासन से ये कह रहे हैं कि तुम्हारे मुख्यमंत्री का धन्यवाद करना, तो आम इंसान कैसे सुरक्षित होगा पंजाब में?
हम तो हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
तो ये थे हमारे साथ नयन। नयन का कहना साफ है कि जो इस तरीके की साजिश जो है वो रची गई है, ये इस बात से पूरी तरह से एग्री करते हैं। और भाजपा जो लगातार आरोप लगा रही है उन पर लगातार इन्होंने जो स्टेटमेंट्स हैं वो अपने भी दिए हैं। नयन का कहना साफ है कि जिसने भी इस तरीके की अगर साजिश रची है, अगर ये हादसा था, इसकी जो जांच है वो जल्द से जल्द हो और जो गृह मंत्रालय है उनसे अपील की है कि इस पर रिपोर्ट मांगे और जो भी इसके पीछे दोषी है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले। आप देखते रहिए O News हिंदी। धन्यवाद, जय हिंद।